हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। हमारी आज की कहानी का नाम है इंसाफ। ऐसे कैसे जा रही हो भाभी, मेहमान को चाय देने, सिर पे पल्लू तो लो। रीता की ननद तन्वी ने उसे टोकते हुए कहा। अरे दीदी, ये तो मेरे मायके वाले ही हैं, इनके सामने क्या पल्लू लेना। रीता ने हंसते हुए कहा। तो क्या हुआ, आए तो हमारे घर पे ही हैं ना, और हमारे घर की बहू बिना पल्लू के नहीं रहती। तन्वी ने तंज कसते हुए कहा। रीता तिलमिला के रह गई। उसकी शादी को सिर्फ अभी पाँच महीने ही हुए थे और आज उसके घर वाले उससे मिलने आए थे। और अपनों से ही मिलने के लिए इतने नियम और शर्तें, उफ। रीता को बहुत गुस्सा आया, लेकिन फिर भी सिर पे पल्लू ओढ़ के और चेहरे पे हंसी की चादर ओढ़ के सबसे मिलने जाती है। रीता की ननद उससे सिर्फ एक साल ही बड़ी थी, लेकिन खुद को बड़ी ननद ही समझती थी। और सास का भी यही कहना था कि वो बड़ी है, दीदी कहो। वो हमेशा रीता को संस्कारों का पाठ पढ़ाती रहती। रीता सास ससुर का समझ सकती थी कि वो पुराने सोच के हैं, लेकिन तन्वी तो आज के ज़माने की लड़की थी, लेकिन वो भी सास से कम नहीं थी। सासू माँ तो सिखाती ही थी, लेकिन तन्वी भी पीछे नहीं थी। अगर सास की किसी चीज़ पे नज़र ना जाए तो ये बोल के बता देती। सर्दी में एक दिन अच्छी धूप निकली थी, सभी छत पे धूप का आनंद ले रहे थे। रीता भी छत पे धूप लेने चली आई। सोचा कांपते बदन को थोड़ी गर्माहट मैं भी दे लूँ, और जैसे ही बैठ के धूप सेकने लगी तभी। भाभी आपको दिख नहीं रहा, पापा यहीं हैं और आप आकर बैठ गईं, कुछ तो शर्म करिए। तन्वी ने कहा। दीदी पापा सो रही हैं खाट पे, वैसे भी उनका चेहरा दूसरी तरफ है। रीता ने सफाई दी, लेकिन तन्वी बड़बड़ाने लगी और जोर जोर से बोलने लगी। कुछ समझ नहीं आता, किसी चीज़ की समझ नहीं है, हर एक चीज़ बतानी पड़ती है। लगातार ऐसे ही बड़बड़ाती जा रही थी और वो इतने ज़ोर ज़ोर से बोल रही थी कि आखिर में ससुर जी को जगा ही दिया और रीता को वापस जाना पड़ा। इसी तरह एक दिन डिनर के लिए रीता रोटियां सेक रही थी। उसने देखा कि ससुर जी दूसरी तरफ बैठ के न्यूज़ देख रही हैं, क्योंकि किचन का दरवाज़ा लिविंग रूम में खुलता है, इसलिए लिविंग रूम से सारा किचन दिखता है। रीता ने अपना पल्लू सिर से हटा लिया। जुलाई की गर्मी में गैस के सामने उससे गर्मी बर्दाश्त नहीं हो रही थी। भाभी पल्लू क्यों हटा दिया, पापा ने इधर देख लिया तो। तन्वी ने अपने संस्कार के पाठ लेके बैठ गई। दीदी बहुत गर्मी है आज, पापा ने इधर देख भी लिया तो क्या हो जाएगा। आके खड़े होके देखिए यहाँ कितनी गर्मी है। रीता ने कहा। देखो ये पहली बार रोटी नहीं बन रही हमारे घर में और ना ही पहली बार ऐसी गर्मी पड़ रही है। मैं भी बनाती थी, मुझे मत सिखाइए। बोल के तन्वी वहाँ से चली गई। आज रीता रो पड़ी, अब उससे बर्दाश्त नहीं हो रहा था। तन्वी का हर वक्त टोकना हद से ज़्यादा हो चुका था। सासू माँ भी टोकती थी, संस्कार के पाठ पढ़ाती, लेकिन तन्वी का टोकना अब रीता से बर्दाश्त नहीं हो रहा था। हर वक्त रीता की छोटी सी छोटी गलती माँ पापा के सामने लाती रहती। क्या भाभी, क्या हर वक्त अपनी माँ से फ़ोन पे लगी रहती हो।
ऐसी भी क्या बात करनी रहती है, काम छोड़ के जब देखो तब फोन लेके बैठ जाती हो। तन्वी रीता के कमरे में झांक के देख लेती कि रीता फोन पे बात कर रही है तो आके माँ के पास बढ़ा चढ़ा के बताती तो सास को भी गुस्सा आ जाता। और वो बोलती, क्या कर रही होगी, हमारी शिकायत कर रही होगी और करेगी क्या। माँ देखो भाभी ने मंगलवार को भाई से अंडा मंगा लिया। माँ देखो भाभी नाइटी में ही बाहर आ गईं। कोई भी रीता की गलती छूटने नहीं देती। एक बार रीता अपने मायके गई हुई थी। वह अपने दोस्तों के साथ जींस पहन के मॉल चली गई। दोस्तों ने फोटो ली और फेसबुक पे डाल दी और रीता को टैग कर दिया और ये ध्यान नहीं था कि तन्वी भी उसके फ्रेंड लिस्ट में है। रीता जब ससुराल पहुंची तो सास उस पर बरस पड़ी, हमारे घर की बहू जींस नहीं पहनती, क्यों भूल जाती हो कि हमारे खानदान की बहू हो। वो तो अच्छा हुआ तन्वी ने हमें फोटो दिखा दी, नहीं तो पता ही नहीं चलता कि हमारे पीठ पीछे क्या गुल खिलाती हो। रीता सोचती है, बताओ अब मायके में भी इनसे पूछ के कपड़ा पहनना पड़ेगा। धीरे धीरे वक्त बीतता गया। अब रीता अपने पति अंकित से सब बताने लगी। शुरू शुरू में अंकित ने हंसी में टाल दिया या फिर अरे अभी बच्ची है तन्वी, उसकी बातों का बुरा मत मानो। लेकिन धीरे धीरे अंकित भी नोटिस करने लगा। फिर अंकित ने विरोध करना शुरू कर दिया माँ और तन्वी के व्यवहार को लेकर। इस सब का नतीजा ये हुआ कि जो शीत युद्ध घर में चल रहा था वो अब युद्ध में बदल गया। रोज घर में झगड़े होने लगे। रिश्ते टूटते हुए देखकर अंकित ने एक उपाय निकाला। रीता को लेके अपनी जॉब बदलकर दूसरे शहर चला गया। तीज त्योहार पे ही बस आते और खुशियां मना के चले जाते। लेकिन परिवार टूटने का ढीकरा भी रीता के सिर पर ही फोड़ा गया। लेकिन अब परिवार में शांति थी। कुछ वक्त बीता फिर तन्वी की भी बहुत बड़े घर में शादी हो गई। वो अपने ससुराल चली गई। शादी के बाद पहली तीज पर माँ ने शगुन दे के अंकित और रीता को तन्वी के यहाँ भेजा। और अंकित अपनी बहन को सरप्राइज देने के चक्कर में तन्वी को बिना बताए वहां दोनों पहुंच गए। जब अंकित और रीता उनके घर पे पहुंचे तो गेट पे तन्वी के पति मिल गए और वो सब साथ में ही अंदर पहुंचे। अंदर आके अंकित और रीता ने देखा कि तन्वी टी शर्ट और पजामे में बिना दुपट्टा के अपने ससुर के साथ सोफे पे बैठी थी। देख के दोनों को बहुत अजीब लगा। अचानक से भाई भाभी को देख के तन्वी झेप गई। उसको याद आने लगा कि अपनी भाभी को कितना संस्कारी का पाठ पढ़ाया है। लेकिन अचानक से सबके सामने से जा भी नहीं सकती थी, इसलिए वहीं बैठी रही और रीता मन ही मन में सोच रही थी कि कहाँ गए आपके संस्कार ननद जी। नाश्ता करने के बाद रीता ने कहा कि मुझे फोटो लेनी है आप सबके साथ, माँ ने कहा है। फिर अंकित ने सबकी फोटो ली। रीता ने सासू माँ को दिखाने के लिए फोटो ली थी ताकि उनको बता सके कि संस्कारों की पाठशाला चलाना आसान होता है और निभाना उतना ही मुश्किल। तन्वी बिल्कुल समझ नहीं पाई थी कि रीता ने फोटो क्यों ली है।
खाना खाने के बाद रीता को तन्वी अपने कमरे में ले गई और तन्वी ने सफाई देना शुरू किया, भाभी यहाँ सब लोग मॉडर्न ज़माने के हैं, खुले विचारों के हैं। मेरे पति को भी मेरा साड़ी पहनना पसंद नहीं है। यहाँ किसी की सोच पुरानी नहीं है, इसलिए मैं यहाँ पैजामा पहनती हूँ। अगर ये लोग बोलते साड़ी पहनने को तो मैं ज़रूर पहनती। तन्वी ने डरते डरते सफाई दी, वो तो ठीक है दीदी, लेकिन संस्कार तो संस्कार होते हैं दीदी, और सबके सास ससुर तो सास ससुर ही होते हैं, बड़े तो हमेशा बड़े ही होते हैं। हमारे घर के संस्कार इसकी इजाज़त नहीं देता। चाहे आप मायके में रहें या ससुराल में, है ना दीदी? रीता ने तन्वी का हाथ अपने हाथ में लेके फिर बोला, मुझे खुशी है आपको मेरा जैसा छोटी सोच रखने वाला ससुराल नहीं मिला, पुराने विचारों वाला ससुराल नहीं मिला। मुझे खुशी है कि मेरी ननद जैसी लड़ाकू और पुरानी सोच से भी पुरानी ज़माने वाली ननद नहीं मिली, आज के सोच वाली ननद मिली है। मुझे खुशी है कि आपको मेरी तरह मन मार के नहीं रहना पड़ रहा, अपने भाई और बहन जैसे आपको ननद और देवर मिले हैं, मुझे तो ऐसा कुछ नहीं मिला। रीता आज घी में जूते भिगो भिगो के मारे जा रही थी, जिससे तन्वी रीता की बातें सुनकर शर्म से गड़ी जा रही थी। मुझे पता है मेरी शादी के अच्छे दिन तो चले गए, अब लौट के वापस नहीं आएंगे। मैं माँ पापा से बहुत बनाने की कोशिश की, लेकिन आपने हमेशा उसको बिगाड़ दिया। लेकिन मैं फिर भी भगवान से दुआ मांगती हूँ कि आप हमेशा खुश रहिए और आपको आपके परिवार से ढेर सारा प्यार मिले और मेरा जैसा तिरस्कार ना मिले, हमेशा खुश रहिए। अब मैं चलती हूँ। बोल के रीता जाने लगती है तो तन्वी रीता को गले लगा लेती है और खूब रोती है। फिर ननद भाभी विदा लेती हैं। घर पहुँच के रीता तुरंत सासू माँ को तन्वी की फ़ोटो दिखाती है। सासू माँ अंकित को देखती हैं, हाँ माँ, अच्छे से देख लो अपनी संस्कारी बेटी को। सासू माँ, मैं गरम गरम चाय बना के सबके लिए लाती हूँ। और एक तीखी मुस्कान देते हुए रीता सासू माँ को घूरती है और किचन की ओर चली जाती हैं। आज उसके आंसुओं का हिसाब जो हुआ था और हाथ में फ़ोन लिए सासू माँ बुझसी खड़ी रह जाती हैं। अचानक से कुछ समझ ही नहीं पाती कि क्या कहें। अपनी बेटी पे अभिमान करने वाली बेटी ने ही शायद आज उनका गुरूर तोड़ दिया था, इसलिए खुद को शर्मिंदा महसूस कर रही थी। पर दूसरी तरफ रीता की बिन मांगे मुराद पूरी हो गई थी। उसे आज इंसाफ जो मिल गया था। रीता आज खुश थी, जैसे बिन कुछ कहे सब कुछ कह दिया हो। आशा करती हूँ दोस्तों आपको हमारी कहानी ज़रूर अच्छी लगी होगी। धन्यवाद।